स्टूडेंट्स, मैं S K Gupta Gyan Jyoti online study centre की ओर से आपके लिए लेकर आया हूं आज बहुत ही डिमांड पर, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स का व्हाट्सएप पर मेरे कमेंट आ रहा था कि सर इकोनॉमिक्स ऑनर्स का हिंदी में सिलेबस दीजिए सेमेस्टर थ्री का, क्योंकि जो यूनिवर्सिटी के वेबसाइट पर सिलेबस है वह इंग्लिश में है। तो स्टूडेंट्स, इसी समस्या का समाधान हेतु आज मैं सेमेस्टर थ्री का सिलेबस को लेकर आ रहा हूँ हिंदी में इकोनॉमिक्स का। लेकिन वीडियो को शुरू करें उसके पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आप जब सब्सक्राइब करेंगे तो यूनिवर्सिटी के एग्जाम से, एडमिशन से और सब्जेक्ट के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस, नोट्स आपको आपके यूट्यूब चैनल पर सबसे पहले मिलेंगे स्टूडेंट्स। और चैनल को शेयर कर दें, क्योंकि आप शेयर करेंगे तो दूसरे स्टूडेंट्स का भला करेंगे, कर भला तो हो भला। और वीडियो को लाइक कर दें अगर वीडियो आपको अच्छा लगा, आपके स्टडी में थोड़ा सा भी हेल्प किया तो। आइए देर न करते हुए स्टूडेंट्स चलते हैं सिलेबस की ओर। इकोनॉमिक्स का सेमेस्टर थ्री। स्टूडेंट्स, आपका इकोनॉमिक्स का जो सेमेस्टर थ्री में पेपर होगा वह तीन पेपर कोर पेपर होगा। ऑनर्स पेपर जो होगा आपका वह तीन पेपर होगा। पहला पेपर है, बुक का नाम है देखिए कोर, ये जो है कोर फाइव है, बुक का नाम है माइक्रो इकोनॉमिक्स, जिसमें पूर्ण अंक रहेंगे अस्सी, समय रहेंगे तीन घंटे, क्योंकि बीस नंबर का जो एग्जाम होता है कॉलेज में आपका इंटरनल के द्वारा होता है। नीचे कुछ इंस्ट्रक्शंस लिखे हुए हैं हुए हैं स्टूडेंट्स। ये जो सिलेबस है, ये जो यूनिवर्सिटी का जो सिलेबस है उसी का हिंदी रूपांतरण है। उम्मीदवारों को कुल आठ प्रश्नों में से चार प्रश्नों के उत्तर देने होंगे, यानी एक प्रश्न जो होंगे आपका सेमेस्टर थ्री में बीस नंबर का होगा। पहला जो सूक्ष्म अर्थशास्त्र बुक है उसका यूनिट है बाजार संरचना। इसमें पढ़ना है पहला बाजार के रूप, उत्तम और अपूर्ण बाजार की मुख्य विशेषताएं। दूसरा है इसी में फर्म और उद्योग का संतुलन के तहत योग प्रतिद्वंदी आपूर्ति वक्र की व्यक्तिपति। तीसरा है एकाधिकार मूल्य और उत्पादन निर्धारण, अल्पकालिक और दीर्घविधि। फिर है मूल्य विभेदन, एकाधिकार प्रतियोगिता और मूल्य उत्पादन निर्धारण, बिक्री लागत का महत्व, अल्प अधिकार, किकन डिमांड कर्व थ्योरी। ये जो किकन डिमांड कर्व थ्योरी है स्टूडेंट्स, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसके बाद यूनिट टू ही है कोर फाइव में फैक्टर प्राइजिंग। फैक्टर प्राइजिंग, वितरण का सीमांत उत्पादकता सिद्धांत जोड़ने की समस्या, वितरक का आधुनिक सिद्धांत, वेतन निर्धारण के सिद्धांत, मांग और आपूर्ति सिद्धांत, सामूहिक सौदेबाजी, किराया, रिकार्डियन और आधुनिक सिद्धांत, रुचि शास्त्र और कॉन्शियन सिद्धांत, और उसके बाद है लाभ, नवविचार, जोखिम और अनिश्चितता सिद्धांत। उसके बाद कोर फाइव में है आपका यूनिट थ्री, कल्याण अर्थशास्त्र। कल्याण की अवधारणा, मूल्य निर्धारण, कल्याण मापने की समस्या इस लेसन में हम लोग पढ़ेंगे। शास्त्रीय कल्याण अर्थशास्त्र पिगू का, उसके बाद कल्याण को मापने के लिए पेरेटो का मानदंड क्या है। उसके बाद यह हो गया स्टूडेंट्स आपका इकोनॉमिक्स कोर फाइव। उसके बाद है स्टूडेंट्स, उसके बाद है स्टूडेंट्स कोर सिक्स में हम लोग आएंगे, देर न करते हुए आइए कोर्स सिक्स में देखते हैं। इकोनॉमिक्स कोर्स सिक्स जो आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है स्टूडेंट्स, इसमें बुक का नाम है अर्थशास्त्र में सांख्यिकी तरीके। इसमें यूनिट वन में पढ़ना है सांख्यिकी का परिचय, आखिर सांख्यिकी होता क्या है उसी के बारे में हम लोगों को यूनिट टू में पढ़ना है। उसके बाद इसी यूनिट वन में, सॉरी स्टूडेंट्स, इसी सांख्यिकी परिचय के अंदर पढ़ना है मूल्य अवधारणाएं, जनसंख्या और नमूना, पैरामीटर, सांख्यिकी प्राथमिक और माध्यमिक डाटा, वर्गीकरण और सारणीकरण, डेटा का आरेखीय और चित्रमय प्रतिनिधित्व। उसका यूनिट टू में केंद्रीय प्रवृत्ति और फैलाव, केंद्रीय प्रवृत्ति के उपाय, अंकगणितीय माध्यम, माध्यिका, बहुलक, ज्योतिषीय माध्य और हार्मोनिक माध्य। उसी के बाद इसी केंद्रीय प्रवृत्ति फैलाव के अंदर स्टूडेंट्स आपको पढ़ना है 2.2 में फैलाव के उपाय, माध्य विचलन, चतुर्थक विचलन और मानक विचलन और विभिन्नता का गुणांक। उसका 2.3 में विषमता का के उपाय। फिर इसी कोर्स सिक्स में है आपका यूनिट थ्री में सहसंबंध और प्रतिगमन। इसमें 3.1 में पढ़ना है सहसंबंध और सहसंबंध का गुणांक, कार्ल पियर्सन और रैंक सह संबंध। इसका 3.2 में आप देख रहे हैं स्टूडेंट प्रतिगमन विश्लेषण, रैखिक प्रतिगमन, प्रतिगमन की व्याख्या, व्याख्या गुणांक। उसी के बाद कोर्स सिक्स में यूनिट फोर आ जाता है स्टूडेंट। यूनिट फोर में पढ़ना है, देख रहे हैं आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है टाइम सीरीज और इंडेक्स नंबर, श्रृंखला, समय श्रृंखला विश्लेषण, अवधारणा, अव्यय, कम से कम वर्ग विधि, प्रवृत्ति का निर्धारण। इसके बाद फोर पॉइंट टू में पढ़ना है सूचकांक संख्यांक, अवधारणा, कीमत, रिश्तेदार, मात्रा सापेक्ष भारित क्रमांक संख्या। 4.3 में पढ़ना है अनुक्रमानिक संख्याओं के निर्माण की विधियां, लास्पेयर, पासे और मछुआरा। ये हो गया स्टूडेंट। फिर 4.4 में है सूचकांक संख्यांक की पर्याप्तता के लिए परीक्षण। इसके बाद कोर्स सिक्स में यूनिट फाइव आ जाएगा प्रायिकता। इसमें प्रायिकता संकल्प संकल्पना, प्रायिकता के नियम, जोड़ और गुना प्रमेय। उसके बाद आ जाता है स्टूडेंट्स इकोनॉमिक्स कोर पेपर सेवन, यानी जो इकोनॉमिक्स का जो आपका सेमेस्टर थ्री में ऑनर्स पेपर तीसरा जो रहेगा उसको कहेंगे कोर्स सेवन, और क्वेश्चन में लिखा हुआ रहेगा तीन सौ तीन, three zero three, core three zero three. Semester three, इसमें पूर्ण मार्क्स मार्क्स जो है अस्सी है, समय है तीन घंटा, यानी क्वेश्चन पर बीस मिनट। बुक का नाम है माइक्रो इकोनॉमिक्स टू। इसमें यूनिट वन में पढ़ना है राष्ट्रीय आय और सामाजिक लेखा। इसके अंदर पढ़ना है वन पॉइंट वन में वृत्ताकार प्रवाह की अवधारणा, राष्ट्र आय की अवधारणा और माप, 1.3 में सामाजिक लेखांकन की अवधारणा और 1.4 में राष्ट्रीय आय में पर्यावरण संबंधी चिंताएं और ग्रीन अकाउंटिंग। यूनिट टू में पढ़ना है स्टूडेंट आउटपुट और रोजगार का सिद्धांत। 2.1 में बाजार का कानून और रोजगार का शास्त्रीय सिद्धांत, महत्वपूर्ण विश्लेषण और कीन्स की आपत्तियां। उसके बाद 2.2 में उपभोग कार्य और बचत कार्य, एपीसी, एमपीसी, एपीएस और एमपीएस खपत समारोह को प्रभावित करने वाले कारक का मनोवैज्ञानिक कानून उपभोग। इसका 2.3 में है स्टूडेंट्स देख रहे हैं निवेश कार्य, स्वायत्त और प्रेरित निवेश, एमएसी और बाजार की दर। उसका 2.4 में है प्रभावी मांग का सिद्धांत, एडी या एएस की समानता और संतुलन, एस में मिथ्याव्ययता का विरोधाभास। और 2.5 में है कम विकसित देशों में निवेश गुणक और इसकी प्रभावशीलता। और 2.6 में है त्वरण का सिद्धांत। इसी लास्ट पेपर कोर्स सेवन में है यूनिट सेवन, इसमें पढ़ना है व्यापार चक्र, व्यापार चक्र की प्रकृति और विशेषताएं पढ़ना है इस लेसन के अंदर। व्यापार चक्र की हाटे का मौद्रिक सिद्धांत, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है 3.2 का। हायक का व्यापार चक्र का अतिनिवेश सिद्धांत, ये भी इंपॉर्टेंट है, दो में से एक हमेशा पूछता है स्टूडेंट्स 3.2 और 3.3 से। व्यापक चक्र का केनेसियन विचार।
उसके बाद यूनिट फोर आ जाता है मुद्रा स्फीति। मुद्रा स्फीति की परिभाषा, मुद्रा स्फीति का प्रकार, कारण और प्रभाव, इसमें से एक क्वेश्चन हमेशा रहता है। और दूसरा है मुद्रा स्फीति को नियंत्रण, नियंत्रण करने की उपाय, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और मुद्रा स्फीति की खाई की अवधारणा, यह है स्टूडेंट्स आपका यूजी सेमेस्टर थ्री का सिलेबस, जिसे Gyan Jyoti online BA BSc study centre द्वारा बनाया गया है। तो स्टूडेंट्स नीचे हमारा मोबाइल नंबर आ रहा है, ये हमारा व्हाट्सएप नंबर भी है और इस नंबर पर आप कॉल करके बीए बीएससी के लिए ऑनलाइन क्लास के लिए, नोट्स के लिए, वीडियो लेसन्स के लिए और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के लिए आप व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं स्टूडेंट्स, या आप यूट्यूब पर भी मैसेज कर सकते हैं स्टूडेंट्स। फिर मैं कहना चाहूँगा, देखिए शॉर्टकट का कोई इलाज नहीं है। अगर आपको अपने जीवन में सफल होना है, जॉब लेना है, तो आपको अपने विषय की जानकारी रखना चाहिए। एग्जाम हॉल में अपने दिमाग से लिखना चाहिए, अपने एग्जाम की तैयारी में सदैव लगा रहना चाहिए। इसके लिए आपको Gyan Jyoti online study centre जो बी ए बी एस सी का स्टडी कराती है, आपको पूर्णतः हेल्प करेगी। स्टूडेंट्स, वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दूसरों को शेयर करें। कर भला तो हो भला। ओके।